हेलो हाय नमस्कार, मैं आपका सूरज सर स्वागत करता हूं आज की। आज हम बात करेंगे 12th क्लास के मैथमेटिक्स का जो न्यू चैप्टर्स ऐड हुआ है आपके एनआईओएस के Syllabus में, उसमें ये भी एक चैप्टर है, चैप्टर 14 STRAIGHT LINE। बड़ा ही बुक 1 में तो खैर ये है ही है, इसको अगर अच्छे से पढ़ लिया जाए तो बुक 2 में फिर से इससे मुलाकात आपको होगी और वहाँ पर ये अगर सारे कॉन्सेप्ट क्लियर होंगे तो पढ़ने में। इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले कुछ जानकारी मैं आपको दे दूं। पहली जानकारी ये है कि बहुत सारे लोग मेरे चैनल पे आते हैं, कंटेंट को देखते हैं, उन्हें अच्छा लगता है पर चैनल सब्सक्राइब नहीं करते। ऐसा करके आप कहीं ना कहीं गलत चीज़ों को बढ़ा रहे हैं, क्योंकि अगर आप अच्छी चीज़ों को सपोर्ट नहीं करेंगे तो ऑटोमेटिक जो गलत चीज़ें हैं, जो आजकल इतने स्कैम और फ्रॉड लोगों के साथ हो रहा है, वो ज़्यादा लोगों तक पहुंचेगा। तो इट्स योर रिस्पॉन्सिबिलिटी कि अगर आप अच्छे कंटेंट ले रहे हैं तो बाकी लोग भी इसका लाभ ले सकें, ताकि हर किसी का लाइफ बन सके। दूसरी बात ये कि हमारे जो कंटेंट हैं वो हमारे ऐप में अवेलेबल है, तो अगर आप हमारे ऐप को डाउनलोड करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहाँ लिंक आपको मिल जाएगा। फ्री telegram channel और WhatsApp Channel का भी लिंक। आप हमें आ, क्या बोलते हैं, हमारा जो वेबसाइट है उससे भी एक्सेस कर, तो वहाँ पर मैथ का पूरा कोर्स आपको मिल जाएगा, वीवीआई सेट मिल जाएगा, सब कुछ मिल जाएगा। तो चलिए आज की सेशन की शुरुआत करते हैं। बेसिकली STRAIGHT LINE क्या होता है बहुत सिंपल तरीके से समझाते हैं। लेट बी सपोज, देखिए मैं आपको समझाता हूँ। अगर मैं इसको STRAIGHT LINE कहता हूँ, if we talk this is a straight line, what do you mean? तो STRAIGHT LINE देखिए, बहुत सारे इन्फिनाइट पॉइंट्स जब मिलते हैं ना, हेलो, जब इन्फिनाइट पॉइंट्स यहाँ पर मिलते हैं, बहुत सारे डॉट डॉट मिलाएंगे तो एक STRAIGHT LINE क्रिएट होगा। We are not saying that this is a line segment. If we talk about line segment, तो लाइन सेगमेंट तो फिक्स हो गया जी कि ये एक पॉइंट है और ये एक पॉइंट है, इनके बीच में एक फिक्स लेंथ हम बात कर रहे हैं, ये हमारा हो जाएगा कैसा line segment. But we are discussing about straight line. एक एक हम सरल रेखा की बात कर रहे हैं, सीधी रेखा की बात कर रहे हैं जो दोनों तरफ से बढ़ेगा। अब मैथमेटिक्स में जब हम आते हैं तो STRAIGHT LINE के ऊपर बहुत सारे इक्वेशंस हमें पढ़ने होते हैं। ताकि आज की इस वीडियो में मैं पूरा इक्वेशंस तो नहीं डील कर पाऊंगा, लेकिन हाँ 50% कॉन्सेप्ट यहाँ पर मैं आपको जरूर दे दूंगा। तो उन इक्वेशंस में कैसे हम इन इक्वेशंस को अलग अलग रूप में पहचाने, ताकि जब हमारे पास सवाल आए तो हम अलग अलग फॉर्म के इक्वेशन को सही वे में पहचान कर उसको सॉल्व कर पाए।
अब हमें यह समझना होगा, एक फिजिक्स में भी मैं पढ़ाता हूं और मैथ में भी आ रहा है स्लोप। स्लोप को बहुत आसान शब्दों में हम समझेंगे। लैडर, सीढ़ी आप जानते हैं, जनरली घर में होता है, कहीं भी होता है। तो जब आप सीढ़ी की बात करते हैं तो देखिए लैडर सीढ़ी क्या करता है, अगर ये मान लीजिए सीढ़ी ऐसे करते हैं तो ये एक ढाल होता है, हिंदी में ढाल कहते हैं, इंग्लिश में स्लोप कहते हैं, और इसी को स्मॉल एम से डिनोट करते हैं। कुछ बेसिक बातें हो जाए पहले तब यहाँ तक पहुंचा जाए। तो अब जब हम स्लोप की बात करते हैं तो यहाँ पर दो फैक्टर आता है। देखिएगा सीढ़ी को ध्यान से देखिए, अगर बिल्कुल देखिए नीचे वाला जमीन का हिस्सा अगर बिल्कुल टच करते जाएंगे तो सीढ़ी एकदम खड़ा होता चला जाएगा, तो ये वाला लेंथ बढ़ता चला जाएगा, है ना, ये जो लेंथ है ये बढ़ता चला जाएगा, सीधी सी बात है। और सीढ़ी को अगर हम नीचे करते जाएंगे तो ये वाला हाइट तो कम हो जाएगा, लेकिन ये जो बेस वाला ये बढ़ जाएगा। यानी दो साइड यहाँ वो जो राइट एंगल ट्रायंगल का हमें दिख रहा है उसमें चेंजेस देखने को मिल रहे हैं। ये तो हाइपोटेनस की तरह काम कर रहा है ऐसे करके। देखिए एक तो परपेंडिकुलर का रोल आ रहा है यहाँ पर, दूसरा बेस का रोल आ रहा है, क्योंकि इन्हीं दोनों के रेशियो में चेंजेज आ रहे हैं। हेलो, एक वाला जब हम परपेंडिकुलर को कम कर रहे हैं तो बेस वाला बढ़ रहा है, बेस को कम कर रहे हैं परपेंडिकुलर बढ़ रहा है। हम अच्छे से बेसिक ट्रिगोनोमेट्री जानते हैं कि tan theta is equal to होता है परपेंडिकुलर अपॉन बेस, बोले तो लंब और आधार, लंब अपॉन आधार, और इसी tan theta को स्लोप कहते हैं। यानी जो एंगल आपको दिया जाएगा वो बेसिकली tan theta निकालने के लिए होगा। क्या हर बार आपको इतनी आसानी से एंगल दे दिया जाएगा कि आप उसका स्लोप निकाल लें? तो इसका जवाब है नहीं, इतनी आसानी से आपको नहीं देगा वो। तो कैसे देगा? तो आपको आना पड़ेगा कोऑर्डिनेट्स पे। कोऑर्डिनेट्स हम सभी पढ़ते हैं, ये लाइन वाई का है, ये लाइन एक्स का है, बीच में क्या होता है देख रहे हैं, बीच में क्या होता है, ओरिजिन होता है, पढ़े ना यहाँ पे सारी चीजें। चलिए यहाँ पर हमको बताते हैं भैया, ये बीच में क्या होता है, ये ओरिजिन होता है। इसको हम लोग वाई कोऑर्डिनेट कहते हैं, इसको हम लोग एक्स कोऑर्डिनेट कहते हैं। पढ़े कि नहीं पढ़े हैं? और इसके बीच में कोई भी पॉइंट दे सकते हैं हम लोग। ये लाइन इधर प्लस का होता है, ये लाइन यहाँ ये भी प्लस का है, यहाँ ये माइनस एक्स है, सॉरी माइनस वाई है, नीचे का माइनस वाई है, और ये आपका माइनस एक्स। मैं तो बेसिक ही लेके जाऊंगा, बहुत बच्चे शिकायत भी करते हैं कि सर आप बहुत बेसिक लेके जाते हैं, तो लेके जाना ही पड़ेगा। मैं ये मान के चलता हूँ कि आपकी पढ़ाई बिल्कुल छूटी हुई है, पहली बार मैथ पढ़ रहे हैं, हम ये मान के पढ़ाते हैं, ठीक है। तो शिकायत रहती है तो कोई बात नहीं, आप वीडियो स्किप कर सकते हैं, आगे बढ़ सकते हैं, बट मेरा मानना है कि जो मेरा तरीका है मैं वही डील करूँगा। तो यहाँ पर देखिए ध्यान से, कोऑर्डिनेट्स में क्या है, मान के चलिए एक STRAIGHT LINE है जो आपको दिख रहा है, इसको बोलते हैं पॉइंट स्लोप फॉर्म। ये बहुत ही सिंपलेस्ट फॉर्म में आपको बता रहा हूँ, पॉइंट स्लोप फॉर्म। ये कब काम आता है कि जब एक STRAIGHT LINE आपको दिया जाए, और ध्यान सुनिएगा, इस STRAIGHT LINE पे कोई भी एक पॉइंट मेंशन कर दे, लेट मी सपोज इस, इस पूरे लाइन पे कोई भी एक पॉइंट P जिसका एक्स वन वाई वन है, हेलो, इसका कोऑर्डिनेट क्या है, X one Y one. Sir X Y क्यों नहीं लिया, एक्स वन वाई क्यों ले लिया? क्योंकि मैथमेटिक्स में एक्स और वाई जनरल फॉर्म होता है और हमें इक्वेशंस जब डिनोट करेंगे तो वही एक्स और वाई जनरल फॉर्म वाला हमें हेल्प करेगा। तो एक्स वाई को कभी भी हम चेंज नहीं करेंगे, एक्स वाई ही लिखेंगे, लेकिन अलग अलग पॉइंट के लिए X one Y one, X two Y two ऐसे हम लोग कोऑर्डिनेट्स लिखा करेंगे, समझे? देखो यहाँ पे तो मान लेते हैं जी कि लेट ये P हमारा एक पॉइंट है, है ना, एक्स वन वाई वन, ये लाइन पर है, कहाँ है, लाइन पर है, और इसका जो स्लोप है मान लेते हैं एम है। अब स्लोप कैसे बेसिकली फाइंड आउट करते हैं, देखिए स्लोप का तरीका मैं बताता हूँ। जैसे इस लाइन को देखेंगे, इसको थोड़ा सा आप बढ़ाइए, तो थोड़ा ऐसे ऐसे कर बढ़ाइए, देखिए ये जो एंगल यहाँ क्रिएट हो रहा है, ये जो एंगल क्रिएट हो रहा है, उसी एंगल के बिहाफ पे हम एम बोल रहे हैं। अब देखिए हो सकता है डायरेक्ट एंगल दे दें यहाँ पर, तो अलग की बात है भैया, हम सीधा tan थीटा की वैल्यू निकाल देंगे, आंसर आ जाएगा। हमें क्या देखते हैं, डिपेंड करेगा, फिर भी हम इसको एम मान लेते हैं कि स्लोप है ये, बोले तो tan थीटा मैं लिख देता हूँ, हालांकि बुक में नहीं मिलेगा लेकिन मिल, मैं बता रहा हूँ tan थीटा से ही निकले। तो इसका जो फॉर्मेट हमारा होने वाला है, this is the actual format we have, this is the actual form for what, जब एक सिंगल पॉइंट देगा तो, जब एक STRAIGHT LINE में एक सिंगल पॉइंट दे तो ये वाला यूज करना। इसमें क्या लिखोगे, y minus y one is equal to m x minus x one. ध्यान सुनो, ये कलर चेंज, ये जो एक्स वाई मैं लिख रहा हूं, ये जो वाई दिख रहा है और ये जो एक्स दिख रहा है, इसको मत चेंज करना, ये जनरल है, ये जनरल है, एक्स वाई लिखेंगे। बताइए इक्वेशन में एक्स वाई नजर नहीं आएगा, खाली अंक नजर आएगा, डिजिट नजर आएगा, तो काहे का इक्वेशन? हाँ सर ये तो सोचा ही नहीं थे। हम आपको बोलते हैं जी दस माइनस पाँच, ये कोई इक्वेशन है? नहीं सर ये कोई इक्वेशन नहीं। तो एक्स वाई ना हो इक्वेशन कैसे होगा? कम से कम एक तो एक्स हो या एक वाई हो, दोनों में से कोई एक हो तभी तो इक्वेशन कहोगे। हाँ सर बात तो सही। तो इसीलिए इसको मत छेड़छाड़ करना। अच्छा ये जो एम आपको दिख रहा है ये तो स्लोप हो गया आपका, है ना। अब देखिए यहाँ पर क्या चेंजेज मिलेगा आपको, ऐसी क्या-क्या चीजें हैं जो चेंज आपको देखने को मिलेगी। तो भैया चेंज में यहाँ ये देखने को मिलेगा, देखिए ये वाई वन और ये एक्स वन।
क्योंकि हम किसकी बात कर रहे हैं, तो हम ऐसे सेक्शन की बात कर रहे हैं जिसमें एक सिंगल पॉइंट का जिक्र होगा। तो ऐसे केस में अलग अलग क्वेश्चंस में जब भी आपको देगा तो एक्स वन वाई वन बदलेगा, एम के लिए कुछ ना कुछ क्लू दे देगा, एक्स वाई को मत छेड़ना, आपका इक्वेशन रेडी हो जाएगा। एक बाकी हम लाइव क्लास में कराएंगे और हमारा एक लिमिटेड होता है यूट्यूब पर देने का, ना दे रहे हैं बस आपको इसलिए दे रहे हैं ताकि आपको ये समझ आए कि सर से पढ़ना है कि नहीं पढ़ना है। अगर इतनी क्लैरिटी आपके पास है और अभी आप लेट कर रहे हैं हमारे कोर्सेज को पढ़ने में या परचेज करने में, तो कहीं ना कहीं आप अपना नुकसान कर रहे हैं। यदि आपसे नहीं संभल रहा, आपसे हो रहा है तो वेल एंड गुड, मत करो, खुद से कर लो। Wish you all the best. चलिए आपको आगे बताते हैं। दूसरा फॉर्म आते हैं यहाँ पर, स्लोप बाई इंटरसेप्ट फॉर्म। अच्छा जी सर, ये जो स्लोप बाई इंटरसेप्ट फॉर्म की आप बात कर रहे हैं ये क्या चीज है, है ना, ये क्या चीज है? इंटरसेप्ट का मतलब क्या होता है? जब कहीं से कोई कट मारता है ना, उसको इंटरसेप्ट करता है। जैसे आइए यहाँ पर आइए, यहाँ देखिए, समझिए इसको, दिख रहा है ये वाला आपका? हाँ जी सर ये वाला दिख रहा है। कौन सा कलर है जी? ठीक है, कलर ठीक है। अच्छा एक बात बताइए, बात बताइए, बात बताइए, ये बात बता, दिखेगा देखो ये बाई है और ये एक्स है, इसमें आपको दिख रहा है ये वाला पॉइंट क्या है, इस बाई वाले पे इंटरसेप्ट कर रहा है, इसको हम सी बोल देते हैं। क्या बोल देते हैं? बोलो मेरे साथ, क्या बोलेंगे? सी। जब भी सी आएगा इंटरसेप्ट बाई लाइन पे आएगा। क्लियर? लिख देते हैं, एम अपना स्लोप हो गया है ना, सी हो गया बाई इंटरसेप्ट। अब हमें यह समझना है कि बेसिकली ये लाइन कहां से क्रॉस कर रहा है, तो भैया लाइन ऐसे क्रॉस कर रहा है यहां से, तो ये जो पॉइंट है ना ये तो वही है ना, पहले x तो x तो इसमें जीरो है बोलिए, और बाई सी तो कोऑर्डिनेट तो ही हो गया, तो ये तो पुराना वाला फॉर्मेट हो गया सर। अभी इससे पहले पढ़े थे ना भाई, इससे पहले पढ़े थे कि देखिए अगर एक सिंगल पॉइंट मालूम होगा ये वाला पुट कर देना, बात खत्म। तो सर ये वाला भी तो वही चीज है, यहाँ भी तो एक सिंगल पॉइंट हमें पता है, तो रख दो, किसने मना किया है, पुट करो इसमें y minus y one is equal to m x minus x one. इस वाई वन की जगह पर सी पुट कर दो, इस एक्स वन की जगह पे जीरो पुट कर दो। देखो एक इक्वेशन बन के बिंदास तैयार हो गया, झकास। Y is equal to m x plus c.
अरे बताऊं, ये बड़ा पॉपुलर है, बड़ा पॉपुलर है। अगर आपने कभी मैथ पढ़ा होगा तो सब भूल जाएंगे, लेकिन ये वाला आपको याद रहेगा। इक्वेशन ऑफ लाइन क्या होता है जी? तो sir y is equal to m x plus c होता है। ये आपको याद रहेगा। ये बहुत आप सीनियर से पूछिएगा जिन्होंने मैथ पढ़ा है, उनको थोड़ा भी याद होगा तो यही आपको बताए। समझ रहे हो? अच्छा ठीक है, ठीक है ना, चलिए अच्छी बात है। आपको नेक्स्ट लेके आते हैं। यहां देखिए हम आपको बताते हैं इंटरसेप्ट फॉर्म क्या होता है। What is intercept form, what is intercept form. जब हम बात करते हैं इंटरसेप्ट फॉर्म की, तो यहां पर देखिए हमने क्या किया कि अभी तक हम सिंगल पॉइंट की बात कर रहे थे, अब हमने क्या कर दिया कि देखिए एक्स वाले पर भी कट हो रहा है, कहां पर, यहां पे, वाई वाले पर भी कट हो रहा है यहाँ पे। बोलिए कट हो रहा है कि नहीं हो रहा है? तो हम लिख देते हैं कि ये जो ए है ये आपका एक्स इंटरसेप्ट है, ये जो बी है ये आपका वाई इंटरसेप्ट है। क्या बात है, है ना। अब हमारे पास जो इक्वेशन ऑफ लाइन आएगा वो ये वाला आएगा। बोलो कौन सा आएगा? ये वाला आएगा, x upon a plus y upon b is equal to one. Again I repeat my dear students, यहां ये जो एक्स और वाई दिख रहा है मत छेड़ना, इसको मत छेड़ना, ये जनरल है, ये इक्वेशन की जान है, इक्वेशन की शोभा है, ब्यूटी है। हाँ, इस ए और बी की वैल्यू मिलेगी आपको, इसकी वैल्यू होगी जो आप पुट करोगे, और वन तो वैसे भी कांस्टेंट है। ठीक, हाँ जी सर। अच्छा फोर्थ वाले पे आते हैं जरा पे। फोर्थ वाला क्या कह रहा है हमारे पास में? फोर्थ कह रहा है टू पॉइंट फॉर्म। अभी हम सिंगल सिंगल पॉइंट की बात कर रहे थे, यहां पर हमने दो दो इंटरसेप्ट की बात कर लिया, अब यहां पर हम बात कर रहे हैं दो पॉइंट फॉर्म। क्या होगा? देखिए एक लाइन में ना बहुत सारे पॉइंट होते हैं। मेरी मर्जी, मैंने कहा मैं एक पॉइंट दूंगा तो आप उसी के हिसाब से इक्वेशन सेट करोगे। मैंने कहा मैं इंटरसेप्ट फॉर्म दूंगा, आप उसके हिसाब से इक्वेशन सेट करोगे। और मैंने कहा कि मैं इसमें दो पॉइंट आपको दूंगा, तो फिर आप कैसे करोगे? तो ये मैं आपको बताने जा रहा हूं दो पॉइंट वाली चीज। तो भैया दो पॉइंट बोलेंगे, टू पॉइंट फॉर्म की बात करेंगे। यहां पर मान के चलिए एक पॉइंट है यहाँ पे x one y one, B एक पॉइंट है एक्स टू बाई टू, ये दो पॉइंट हैं। तो अब जो हमारा इक्वेशन बनने वाला है ये कुछ इस तरीके से बनने वाला है। देखिए ये हमारा इक्वेशन बनने वाला है। Y माइनस वाई वन, क्या लिखा हुआ है यहाँ पर, y minus y one is equal to y two minus y one upon x two upon x two minus x one into x minus x one. अगर आप थोड़ा सा सोचेंगे तो आपको एक चीज समझ में आएगा कि कहीं ना कहीं हम वो पुराना वाला ही फॉर्म यूज कर रहे हैं, ये कहीं ना कहीं एम का रूप है। नहीं ध्यान आ रहा आपको, हम आपको ध्यान दिलाते हैं। आइए जरा, ये वाला दिख रहा है आपको, y minus y one is equal to m x minus x one. तो वहां पर y माइनस वाई वन था कि नहीं था? था। X माइनस एक्स वन था ना? था। अब इस m की जगह पर ही तो ये डाटा पुट हुआ है, यही तो है m। तो यानी कि हम ये कह सकते हैं कि अगर हम m निकालना हो, दो पॉइंट दिया हो तो ऐसे m निकाला जा सकता है। बहुत सिंपल है, आपको एंगल वेंगल नहीं दिया है, दो पॉइंट दे दिया है। Y two minus y one ऊपर कर लो, नीचे x two minus x one कर लो, स्लोप निकाल दो, इक्वेशन में पुट कर दो। ये है क्या, ये what is this, colour change कर दें, व्हाट इज दिस, क्या है ये, ये क्या है भाई, ये एम है अपना और कुछ नहीं, ये एम है, सिंपल फंडा है। तो अभी तक हमने इतनी सारी चीज़ें आपको क्लियर किया है, इतनी सारी चीज़ें बताई है। उम्मीद करते हैं कि सिंगल पॉइंट दिया हो, इंटरसेप्ट दिया हो, दो इंटरसेप्ट दिया हो, दो पॉइंट दिया हो, सबको आपने सीखा होगा, इंजॉय किया होगा। सबसे बड़ी बात क्या होता है ना कि मैथ में जो टीचर आपको पढ़ा रहा है उसके साथ आपकी ट्यूनिंग कितनी बैठ रही है तभी आपको समझ में आएगा। मैं अपना पर्सनल एक्सपीरियंस आपको बताना चाहूँगा। मेरे दो टीचर रहे हैं मैथ के, जो कि हमेशा बैचेज मेरे बदलते थे, जिसकी वजह से एक राजेश राम थे और एक और सर थे, पता नहीं उनका नाम विनोद या कुछ ऐसी नाम था। दो टीचर ऐसे रहे हैं। अब एक जो राजेश राम टीचर थे, बड़े अच्छे मैथ पढ़ाते थे, बहुत अच्छे मैथ, लेकिन उनकी क्लास में मुझे नींद आती थी। बड़े आराम जाते थे, जैसे चश्मा रहता था, देखो भाई हो गया यहाँ पे, ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया, अब यहाँ पर करेंगे। अब जो तेज बच्चे होते थे वो मजे लेते थे, उनको देखिए जिसको मैथ आएगा सोल्व करना उनको मजा आएगा पढ़ने में, जिसको नहीं आएगा तो दिक्कत होगा, लाइट टूट गया तो, तो वो उन्हीं में बीच में इन्वॉल्व रहते थे, बाकी बच्चे कुछ भी कर रहे पता नहीं। दूसरे जो टीचर थे वो क्लास में आते ही माहौल बन जाता था ना, बातें करना है ना, बीच बीच में वो करना, तो देखिए आपका ध्यान को कहीं खींचते हैं, ईजी वे में लाते हैं। तो आपको ये डिसाइड करना है, मैथ कोई हार्ड नहीं है। अगर आप मैथ में चाहते हैं एक्सपर्ट होना तो कोई बड़ी बात नहीं है, अच्छे से सीखिए, प्रैक्टिस कीजिए, अच्छे से सीखिए, प्रैक्टिस कीजिए, बट आपके अंदर इंटरेस्ट डेवलप करने वाला एक टीचर चाहिए। जब तक आपके अंदर इंटरेस्ट डेवलप नहीं होगा तो मैथ में कोई थ्योरी तो होती नहीं है। और सबसे बुरी बात तब होती है जब हमसे कोई सवाल नहीं बनता है तो पढ़ने का मन नहीं करता है।
समझे? और उसी में फिर लगता है कि सब्जेक्ट चेंज कर लें, ये कर लें, कर लें। क्यों सब्जेक्ट चेंज करेंगे? बढ़िया नंबर लाएंगे। आपको पता है अप्रैल 2023 में मेरे एक विद्यार्थी ने मैथ में, एन आई एस की बात कर रहा हूँ, 97 लाया था। मैं हैरान हो गया था। ऐसे ऐसे कई विद्यार्थी हैं। अप्रैल 2022 में एक लड़के ने मेरे केमिस्ट्री बैच में 95 लाया था। आता है ऐसा नंबर। तो आप मेहनत करेंगे तो आपका भी आएगा। डिस्क्रिप्शन में ज़रूर विजिट करना, हमारे ऐप को ज़रूर डाउनलोड करना। कोई दिक्कत हो तो फ्री काउंसलिंग का लाभ हमसे ले सकते हो। हमारे व्हाट्सअप, ओनली व्हाट्सअप पर मैसेज करना, कॉलिंग मत करना। कॉलिंग करना हो तो पहले परमिशन ले लेना है कि डायरेक्ट कॉल करोगे तो हो सकता है हम ना उठा पाएँ, ठीक है। तो इसी के साथ आज की सेशन को बाइंड अप करेंगे। बाकी के पार्ट मैं यूट्यूब पर इसका अगला पार्ट दे पाऊंगा कि नहीं दे पाऊंगा I don't know, but अगला पार्ट तो बनेगा, क्योंकि मुझे लाइव वाले में भी देना है और अपने बैचेज में भी देने हैं, तो वहाँ तो मुझे देना ही देना होगा, ठीक है। बट यहाँ तक की जो सेवा है इसका लाभ उठाइए, आगे बढ़िए। कोई दिक्कत होता है तो हमसे कॉन्टेक्ट कीजिए। Thank you so much, wish you all the best.